तो स्वागत है आपका संडे विद सुपर बैटल के सिक्सटीन एपिसोड में, और ये रहे आज के क्वेश्चंस। तो अब शुरू करते हैं। First question, Hulk versus end game Thor. अब इस राउंड में हम इनक्रेडिबल हल्क की बात करने वाले हैं, ना कि प्रोफेसर हल्क की। इनक्रेडिबल हल्क एमसीयू के फिजिकली स्ट्रॉन्गेस्ट सुपर हीरो में से एक है, जो लिवाइथन और फेनरिस जैसे बींग्स को नॉकआउट कर चुका है। हल्क का ये वाला वर्जन काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव था। थॉर इस वर्जन से दो बार फाइट कर चुका है, सबसे पहले 2012 में। इस समय पर हल्क ने अपने पंच से थॉर का खून निकाल दिया था, लेकिन इनकी फाइट का कोई आउटकम नहीं निकला। हम बोल सकते हैं ये मैच टाई हो गई थी। बाद में 2018 में सकार प्लेनेट पर थॉर और हल्क फिर से एक दूसरे के सामने आए, लेकिन इस टाइम हल्क के पंचेस का थॉर पर कोई खास असर नहीं हो रहा था। और जब थॉर ने अपनी पावर्स को अनलॉक किया तब वो हल्क या उससे ज़्यादा पावरफुल बन गया था। ये मैच और कुछ मिनट्स चलती तो हमें पता चल जाता कि इन दोनों में से कौन ज़्यादा पावरफुल है, लेकिन ग्रैंड मास्टर ने ऐसा नहीं होने दिया। अब अगर बात करें एंड गेम के थॉर की, तो वो थोड़ा मेंटली और फिजिकली वीक था, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुका है। जब थैनोस ने एवेंजर्स हेडक्वार्टर्स पर अटैक किया तब सारे एवेंजर्स की बैंड बज गई थी, लेकिन ब्रो थॉर अकेला था जो अपनी जगह पर आराम से खड़ा होकर थैनोस को घूर रहा था। और थॉर अपने शेप में ना होते हुए भी थैनोस को काफ़ी हद तक बराबरी की टक्कर दे रहा था। इस सीन में थैनोस अपने बॉडी का पूरा वेट थॉर पर डाल रहा था और यहाँ पर ग्रेविटी फोर्स भी थॉर के अगेंस्ट थी, लेकिन तब भी थॉर काफ़ी हद तक स्टॉर्म ब्रेकर को रोके हुए था। पाँच साल डिप्रेशन की वजह से थॉर थोड़ा स्लो हो गया, लेकिन वो भी एक गॉड ऑफ थंडर है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, उसके पास स्टॉर्म ब्रेकर और म्योलनिर जैसे पावरफुल वेपन्स है। स्टॉर्म ब्रेकर ने थैनोस के बॉडी को चीर दिया था, तो हल्क की बॉडी को कट करना कोई बड़ी बात नहीं है। और हम पहले भी देख चुके हैं कि म्योलनिर के सामने हल्क की नहीं चलती है, इसलिए थॉर अपने वेपन्स को एग्रेसिव होकर अगर चलाना शुरू कर दे तो हल्क हार जाएगा। रैग्नारोक में थॉर के पास कोई वेपन नहीं था, फिर भी थॉर हल्क को कूट रहा था। तो सोचो अगर हल्क के सामने एसगार्ड के सबसे दो पावरफुल वेपन्स आ जाए तो हल्क अपने आप को कैसे बचाएगा। और इसलिए हल्क और एंड गेम थॉर के बैटल में एंड गेम वाला थॉर विनर बन जाता है। Second question, Hela versus Odin. अब ओडिन एसगार्ड का राजा है और हेला ओडिन के पहले संतान। हेला और ओडिन ने हज़ारों साल पहले नाइन रियलम्स को कॉन्कर किया और शायद बिलियन या ट्रिलियंस लोगों की जान ली। इनके फीट्स की बात करें तो ओडिन फ्रोस्ट जायंट को मार चुका है और सर्टर के सबसे पावरफुल फॉर्म को बीट कर चुका है। वहीं दूसरी तरफ हेला ने वैल्करीज और एसगार्डियन सेना को मार दिया। थॉर और वैल्करी एसगार्ड के बेस्ट फाइटर्स है, लेकिन वो भी हेला के सामने हार गए। अब अगर ओडिन और हेला एक दूसरे के साथ फाइट करते हैं तो हैंड टू हैंड बैटल में ओडिन हेला को बीट कर सकता है, क्योंकि एक स्काई फादर अपने बच्चों से फिजिकली काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होता है, फिर चाहे वो ओडिन और हेला हो या फिर ज़्यूस और एरिस।
एक एसगार्डियन जितना ओल्ड होता है फिजिकली और मेंटली वो उतना ही पावरफुल बन जाता है। और हेला से ज़्यादा ओडिन के पास फाइट एक्सपीरियंस है, इसलिए ओडिन के पास एक एडवांटेज होगा। लेकिन ओडिन हेला को जान से नहीं मार सकता, फिर चाहे वो अपने फ़िज़िकल पावर यूज़ करे या फिर अपने ओडिन फोर्स की एनर्जी। अगर ओडिन हेला को जान से मार सकता तो वो ये काम 1500 साल पहले कर चुका होता। लेकिन जब हेला ने ओडिन को मारने की कोशिश की, तब उसने अपनी लाइफ फोर्स एनर्जी का यूज़ करके हेला को डायमेंशन में कैद कर दिया। और यही एक रास्ता था क्योंकि हेला वर्चुअल इमोर्टल है। जब तक एसगार्ड है वो ज़िंदा रहेगी। ओडिन के पास हेला को बीट करने के सिर्फ़ दो रास्ते हैं। फ़र्स्ट, एसगार्ड को डिस्ट्रॉय करके हेला को वीक कर दे, जिसके बाद चांसेस बढ़ जाएँगे कि हेला कमज़ोर हो जाए। अगर वो कमज़ोर होती है तो उसे मारा जा सकता है। या फिर सेकंड ऑप्शन है ओडिन रैग्नारोक साइकिल शुरू कर दे, जिसके बाद सर्टर आएगा और एसगार्ड को डिस्ट्रॉय करके हेला को मार देगा। अब मानो या ना मानो, हेला को अगर जान से मारना है तो एसगार्ड का एग्जिस्टेंस खत्म करना ही पड़ेगा। अगर ओडिन ऐसा कर देता है तो वो हेला को मार सकता है, वरना हेला ओडिन को मार देगी, क्योंकि इनके पावर लेवल में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। और अगर है भी तो हमने ओडिन की ट्रू पावर ऑन स्क्रीन नहीं देखी है, लेकिन ओडिन के पास अपनी ओडिन फोर्स है और उसको ब्लैक मैजिक करना आता है, इसलिए दस में से आठ बार ओडिन हेला को फाइट में बीट कर सकता है। Third question, Mark eighty five armour versus Hulk Buster 2.0। आप सबसे पहले बात करते हैं हल्क बस्टर वर्जन 2 की। तो ये आर्मर पुराने वाले हल्क बस्टर का सक्सेसर था। इन्फिनिटी वॉर में हल्क बस्टर को ब्रूस बैनर यूज़ कर रहा था, इसलिए हमें इस आर्मर के सारे फीचर्स देखने नहीं मिले। बैनर को आर्मर चलाने का एक्सपीरियंस नहीं था, इसलिए वो उसे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी इसे कंट्रोल करने में। और कल ऑब्सिडियन ने तो इस आर्मर को लगभग तोड़ दिया था। और हल्क बस्टर होने के बावजूद भी यह आर्मर आउटराइडर्स और कल के सामने काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल कर रहा था। वही दूसरी तरफ टोनी का बना मार्क एटी फाइव है, जिसे टोनी का सबसे पावरफुल आर्मर कहा जाता है। ये सूट नैनो टेक्नोलॉजी पर काम करता था, इसलिए जिस भी वेपन के बारे में टोनी सोचेगा ये आर्मर वो हथियार बना देगा। और ये आर्मर इतना ज़्यादा ड्यूरेबल है कि इसने म्योलनिर के डायरेक्ट हिट को फेस किया है। अब ऑफकोर्स इस अटैक से टोनी बेहोश हो गया था, लेकिन आर्मर सही सलामत था। यह आर्मर इन्फिनिटी स्टोन्स के पावर को कुछ मिनट्स के लिए कंट्रोल कर सकता है और एक मैन मेड आर्मर के लिए ऐसा करना लगभग इम्पॉसिबल है। अब अगर ये दोनों आर्मर्स एक दूसरे के साथ फाइट करते हैं तो सबसे पहले तो डिपेंड करता है कि आर्मर चला कौन रहा है। अगर टोनी के पास हल्क बस्टर हो और ब्रूस बैनर के पास मार्क एटी फाइव, तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि टोनी हल्क बस्टर के साथ मार्क एटी फाइव को हरा देगा, क्योंकि टोनी को पता है कि आर्मर के साथ किस तरह फाइट की जाती है। लेकिन अगर यह आर्मर अपने ऑटो पायलट मोड पर रहते हुए फाइट करे तो मार्क एटी फाइव दस में से आठ बार हल्क बस्टर को बीट कर देगा, क्योंकि मार्क एटी फाइव के पास नैनो टेक्नोलॉजी है। इसलिए अगर ये सूट डैमेज हो जाए तो इसके नैनाइट्स उस स्पेसिफिक पार्ट को नैनो पार्टिकल से रिप्लेस कर देंगे और टेक्निकली वो पार्ट हील हो जाएगा। और दूसरी बात, मार्क एटी फाइव के पास ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक और पावरफुल वेपन है, जिनका यूज़ करके वो हल्क बस्टर को अच्छा खासा डैमेज दे सकते हैं। इसलिए मार्क एटी फाइव हल्क बस्टर के कंपैरिजन में एक पावरफुल आर्मर है। Next question, Infinity War Thanos versus End Game Thanos. अब ये दोनों टेक्निकली एक ही है, इनके जन्म से लेकर 2014 तक की जर्नी सेम है।
लेकिन जो चीज़ इन्हें एक दूसरे से अलग बनाती है, वो है इनके वेपन्स। अगर हम इन दोनों के वेपन्स ले लें और तब ये एक दूसरे के साथ फाइट करते हैं तो बताना काफ़ी मुश्किल है कि विनर कौन बनेगा, क्योंकि इन दोनों की स्ट्रेंथ सेम है, ड्यूरेबिलिटी सेम है और बैटल एक्सपीरियंस भी लगभग बराबरी पर है। एंड गेम वाले थैनोस की स्वॉर्ड ओरू मेटल से बनी है। अब ये ऑफिशियली कहीं पर नहीं लिखा है, लेकिन कुछ आर्टिकल्स और आप भी कमेंट्स में लिखते हो, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। एंड गेम वाले थैनोस ने अपने फाइटिंग स्किल से ट्रिनिटी को बीट कर दिया था, थॉर को हैंड टू हैंड बैटल में बीट कर दिया और कैप्टन अमेरिका की शील्ड तोड़ दी। थैनोस काफ़ी ज़्यादा थक चुका था, लेकिन फिर भी उसने पावर स्टोन अपने हाथ में लिया और कैप्टन मार्वल को नॉकआउट कर दिया। लेकिन एंड गेम वाला थैनोस कितनी भी कोशिश कर ले, वो डबल ब्लेड स्वॉर्ड के साथ थैनोस विद इन्फिनिटी गॉन्टलेट को नहीं हरा सकता, क्योंकि इन्फिनिटी वॉर वाले थैनोस के पास छः इन्फिनिटी स्टोन्स है। वो चाहे तो एक झटके में पूरा प्लेनेट डिस्ट्रॉय कर सकता है, सोल को मैनिपुलेट कर सकता है, टाइम को कंट्रोल कर सकता है, और अगर उसकी मर्जी चले तो यूनिवर्स की रियलिटी को चेंज कर दे। और अगर एंड गेम वाला थैनोस इन्फिनिटी वॉर वाले थैनोस पर सरप्राइज अटैक करके उसका हाथ काट देता है या फिर सीधा हेडशॉट मारता है तो उसकी जीतने के चांसेस बढ़ जाएंगे, वरना इन्फिनिटी स्टोन से तो थैनोस इम्पॉसिबल को भी पॉसिबल कर सकता है। इसलिए इन्फिनिटी वॉर वाला थैनोस ज़्यादा पावरफुल है as compare to end game वाला Thanos. Next question, end game Hulk versus Hulk buster. अब जब last time Tony Hulk buster को हल्क के सामने लेकर आया था, तब हल्क ने इस आर्मर को 90% डिस्ट्रॉय करके रख दिया था। लेकिन अब बात कुछ और है। थैनोस के स्नैप के बाद ब्रूस बैनर ने अपने दिमाग और हल्क के बॉडी को एक कर दिया, जिसकी वजह से ब्रूस को हल्क की स्ट्रेंथ और ड्यूरेबिलिटी तो मिल गई, लेकिन अब वो पहले जैसा एग्रेसिव होकर फाइट नहीं करता है। हल्क काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव तरीके से फाइट कर रहा था, इसलिए हल्क बस्टर लगभग टूटने के कगार पर आ गया था। लेकिन प्रोफेसर हल्क इतना एग्रेसिव होकर सपने में भी फाइट नहीं करेगा। लेकिन ब्रूस बैनर ने टोनी की मदद की थी हल्क बस्टर बनाने के लिए, इसलिए मे बी ब्रूस बैनर को पता हो कि हल्क बस्टर के क्या वीक पॉइंट्स है। अगर प्रोफेसर हल्क स्मार्ट तरीके से प्रिपरेशन करके फाइट करता है तो हो सकता है कि वो हल्क बस्टर को ख़राब कर दे और टोनी को बीट कर दे। लेकिन इनकी फाइट नॉन प्रिपरेशन में होती है तो हल्क बस्टर को बनाया गया था हल्क को बीट करने के लिए। हल्क बस्टर के पास ज़रूरत से ज़्यादा पावरफुल वेपन्स है और हल्क बस्टर में स्लीपिंग गैस है जो प्रोफेसर हल्क पर भी काम करेगी। इसलिए मेरे ओपिनियन से 10 में से 7 बार ये दोनों फाइट करते हैं तो हल्क बस्टर विनर बन जाएगा। Next question, Captain America versus Winter Soldier. अब ये दोनों सुपर सोल्जर्स है, बस फ़र्क इतना है कि कैप्टन अमेरिका एक परफेक्ट सुपर सोल्जर है और बाकी एक सुपर सोल्जर की रिक्रिएशन है, क्योंकि स्टीव रॉजर्स को डॉक्टर अर्स्किन ने अपने असली सुपर फार्मूला से बनाया था और बकी को बनाते वक्त वो सुपर सोल्जर फार्मूला था ही नहीं। अब इन दोनों के पास सुपर ह्यूमन एबिलिटीज़ है, जैसे नॉर्मल इंसान के कंपैरिजन में ये काफ़ी तेज़ी से भाग सकते हैं, दो चार गोलियां खाकर ज़िंदा रहना और हेलीकॉप्टर जैसे मशीन को अपने हाथ में पकड़ के रखना।
और बकी के पास अब वाइब्रेनियम का हाथ है जो उसे सुपर ह्यूमन लेवल की स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। लेकिन फिर भी कैप्टन अमेरिका बकी से एक कदम आगे है। सबसे पहले तो कैप्टन अमेरिका थैनोस और आयरन मैन जैसों के साथ फाइट कर चुका है और ऐसा हमें बकी को करते हुए नहीं देखा है। In fact Falcon and the Winter Soldier में बकी एक बच्चे से पीट गया। वैसे वो सुपर सोल्जर थी, लेकिन सुपर सोल्जर अल्ट्रॉन और थैनोस जैसे पावरफुल नहीं होते हैं और कैप्टन इनसे भिड़ चुका है। इसलिए हम इनके फाइट्स को स्टडी करें तो कैप्टन अमेरिका विनर बन जाता है। अगर कैप्टन की पावर लेवल 10 पर है तो बकी की पावर लेवल 8.5 पर होगी, क्योंकि वो परफेक्ट सुपर सोल्जर नहीं है। Final question, Ghost Rider versus Angel Rider. अब इन दोनों कैरेक्टर्स में कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। एक के फ्लेम का कलर ऑरेंज है और दूसरे का ब्लू। इनकी पावर्स भी 99% सेम है, जैसे super human strength, durability, hellfire summon करना और पेनेंस स्टेयर। अब क्वेश्चन आता है कि इन दोनों का कलर अलग क्यों है? तो जो गोस्ट राइडर है उसके होस्ट से ज़ैराथोस लिंक्ड होता है और ज़ैराथोस एक करप्टेड एंजल है, जिसकी वजह से वो जॉनी ब्लेज और ज़ैराथोस के बीच हमेशा लड़ाई होती रहती है कि गोस्ट राइडर पर किसका कंट्रोल होगा। लेकिन दूसरी तरफ एंजल राइडर के साथ ऐसा कोई सीन नहीं है। एंजल राइडर में कोई इम्प्योरिटी नहीं है और यही रीज़न है जिसकी वजह से उसका कलर ब्लू होता है। अब ये दोनों आपस में फाइट करते हैं तो बेसिकली गोस्ट राइडर और एंजल राइडर इमॉर्टल है, जिसकी वजह से इन्हें कुछ देर के लिए रोका जा सकता है, लेकिन हमेशा के लिए जान से नहीं मार सकते। लेकिन कॉमिक्स में एंजल राइडर गोस्ट राइडर से ज़्यादा पावरफुल होता है। इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि इन दोनों के पावर सेम है, लेकिन कॉमिक्स में ऐसा देखा गया है कि एंजल राइडर ज़्यादा पावरफुल है गोस्ट राइडर से, इसलिए हमें एंजल राइडर को ही विनर बनाना पड़ेगा। तो आज के क्वेश्चन यहीं पर पूरे होते हैं, लेकिन अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपको आज की संडे विद सुपर बैटल कैसे लगी। और अब अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना इसी वीडियो देखने के लिए। तो फिलहाल के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक गुड बाय।